जी वाई, स्लाम लेकूम, हाई अवरी वड़ी, आज हम लोग हम आउस पर आये हुए हैं, ये हमारा मतलाब रिस्तेदार तो है, लेकिन दोस्ती बहुत बच्पनागी, ये मेरा ममेरा बनोई है, जेकि आपने तके बांगला ते बोली, इस लोग बांगला तो है तो देख बेन इड़ा होचे, अमार मामा तो बोनेर हस्बेंड, बड़ो मामार मेर हस्बेंड, नौभा वाली नाम, अतार छेले इदेख बुन छोड़ा, ठीक है जे, यासी रहमान, तो खुब भालो, एक बोक्तोब बहुत चेगी, कि हमरा एक्टा को था अपनागे बोलते जाएगों, त अपना प्रुपर्टी के तरफ जा रहा हूँ, जो कि मैं आप लोग को देखाऊं, बहुत खुबसुरात बात कहना चाहरा हूँ, मैंने यहां पर आके अरेंज किया, यह देखिए मेरा ममेरा भाई, ठीक है, यह देखिए, अड़ व्लॉग बना अच्छी दिसलोग दरके न यह हमारा ममेरा भाई है, ठीक है, जब देखा रहे हैं, जो ममेरा भाई का हस्बिन था, तो जो मेरा ममेरा भाहिन का जो हस्बिन था, उनका यह भाई है, तो हम लोग बच्पना से पले बड़े हैं, दूख मुसीबत में एक साथ रहते हैं, कभी जगडा, कभी लड़ाई, लेकिन सब एक साथ ही रहते हैं, यह यूटूब बन रहा है, देखें, भावी भाग रही है, देखा देख जला कि, देखें, मुझे उपारी है, गाउं दयात की है, तो शर्मीली है विल्गूल, ठीक है, तो जाओ, परहोलो, महां उपर आसे, तो मक्सद यह है कि हम लोगा गा पूरा मनजिला है, पूरा बिल्डिंग है, यह अलिशान बनाया है, और यह रहा हमारा मेरा भाई का फाम माउंस और यह हमारा रहा फाम, मतलब यह हमारा जमीन है, जो कि इन फ्युचर, तो मसला यह है कि, मैं अपना जमीन करद दिखाओं और मैं कॉलकता वालों के मैसेज देन अचा रहा हूं इस एरिया में हम लोग पतंग बाजी करने के लिए आएंगे हर महीना में साथ साथ 14 अदमी ठीक है यहां पे जो है छत बहुत यहां पे बहुत छत है और हमारा सारा आपका जाके रिस्तेदारों का घर है अपना घरवार जो भी है सब हम लोग मिल जूल के रहेंगे ठीक है पतंग बाजी खूब करेंगे दो दिन के लिए आएंगे समझ लीजिए कि आज नाइट को आएं और कल पतंग बाजी किये फिर चले जाएंगे ठीक है और यह सारा हमारा जमीन है पेड़ पौदा है वो दूसरों का घर है यह हमारा बाउंडरी है पूरा ठीक है बहुत बड़ा फामा हूं साही है तब वहां तक हमारा पूरा है complete लेकिन शायद future में रहे गा या नहीं मालूम हो सकता है सेल कर दूँ क्योंकि अब गाउं देहात में आना बहुत काम होता है गाउं में हमारा बहुत जमीन है अंदर अंदर में बहुत जमीन है मेरा बाप दादाओ की अभी जो हमारा बंगलो था भाजादवारी में कलकत्ता के बहुत लोगों को मालूम है रिस्तेदारों का परेशानी में मैंन कोई सब्सक्राइव मिलेगे जिसको भी जो इंजॉय करना है सब होगा ड्र Eph three जैसा की म्हों खाना पिना करेंगे मतलwegen और किया सब्सक्राइव होता है ना जूपाना सब्सक्राइब वागेरा चिकन तंदूरी बियानी जो जैसा बनाएंगे हम लोग खाएंगे पीएंगे ठीक है तो बहुत अच्छे से इंज्वाइब करेंगे हम लोग ठीक है सब मिलक आर्स जेतने भी कोलकाता वाले हैं जिसको मुझे अच्छा लेगा वो मुझे कॉंटेक करेंगे उसमें पारेड ट्रेन का फेयर है यह वगरा है कि 2000 पे खर्चाया खाना पीना सब लेके तो इसी हिसाब से रहेगा हम लोग इंज्वाइब भी करेंगे और जितना भी छत रहेगा उस छतों में समझे लिए हम लोग पतंग बाजी करेंगे ठीक है और बहुत ही खूब एंटर्टेन भी है मेरे को छोड़के और तेरा बंदा यह देखिए बिचारा यह वीडियो देख रहा है ठीक है यह सोच रहा है यह क्या कर रहा है बहुत है तो हम लोग पतंग बाजी करेंगे महीना में दो दिन आके मेरा नवाब भाई जो है वो जा रहे बहुत है इदर आई यह आचा अचा अधर से जाने के लिए वीडियो वनाने के लिए बोल रहे है वहाँ पर भी चाद बहुत है कुछ और नहीं है तीन गंटा जाने में लगे गा तीन गंटा आने में लगे गा एक सो सतर असी किलोमेटर है खुब इंजॉय होगा यहां पे बहुत सारा स्पोट भी है जहां पे हम लोग पिकनिक कर सकते हैं देखे दिए जी देखे दिए गौर से देखें एक बार मैं यह बिल्डिंग दिखा तूम आप लोगों यह देखिए यह महल जो है देख रहे हैं क रहा है और कोई दूर करने ऐसा कोई शिकायत नहीं होगी जो दीन के लिए आएंगे सुबह साम पतंग बाजी होगी चुबह से लेकर समझ स्मझ लीजिए दोपहर नहीं ह obtain रहे हैं फिर दोपहर से लेकर आधा हुआ फिर ऑखिर शाम तक पतंग भाजी होगी दूसे लेकि जल्दी ताय कर रहा हूं ताकि मेरे भी पतंगबाजी होए मैं पतंगबाजी को बहुत महत्मा देता हूं ठीक है अभी देखिए हम लोग घूमने के लिए चले आ रहे हैं और भी गाड़ी लगी हुई हम लोगो भागना पड़ाएगा ठीक है भाई चलिए खुदा अफिस आ दिखाई देता होगा आप लोगो इस्टेशन का नाम ठीक है ना और यहां पर कभी कदर हम लोग टीम बना के आएंगे क्योंकि कलकत्ते में जगा नहीं है यहां पर हम लोग का बहुत सारा प्लेसेस है प्रोपड़ी है और यहां पर हम लोग का हुकुमत चलती है तो महीना म दो महीना में बाद देड़ महीने बाद हमारा कोलकाता का जितना साथी भी है हम ये आप लोग को मैसेस दे रहे हैं कि जो चाहेंगे हमारे साथ जुर सकते हैं जो कि 6-6-12 टीम बना के सिर्फ शौक होगा only पतंग बाजी नो बदमाशी, no anything ठीक है हम क्या बोलने का कुशिश कर रहे हैं कलकाता वालों को समझे only friendly हाँ सालाना गेम जैसा होता है ना friendly ये सिर्फ पतंगों का शौक no any arguments ना कोई बात समझदार के लिए सारा काफी है यही है बात ठीक है ना तो बात होगी इंशालला कलकाता में जब मिलके बात करेंगे ठीक है यह बात कलकाता मेरे शौक में आना मुझे contact करना हम लोग यहां के पिकनिक करेंगे और पतंग बाजी करेंगे ठीक है ना सम मिलके बात चित करेंगे इंशालला